मैं टेस्ट करके बताती हूं कि लिटिल मिलेट का पुहा कैसा बना है तो मेरे फर्स टाइम बनाया है और फर्स टाइम ही इसको खा रही हूं आपी के सामने है है वेल्कम बैक टो माइन यू व्लॉग तो अभी किचन में मेरा कुछ खास काम नहीं हुआ दूद्ध वगड़ा आज़ा तो दूद्ध पका लिया है और हमारे यहां पांच-छे दिन हुग है बाई नहीं आ रही है तो काम तो इस समय भैंकर रूप से बढ़ा हुआ है उस पनीर वाली रेस्पी में देखा ही होगा कि पनीर मैं घर पे कैसे निकाती हूं और आज मैं फिर से बना रही हूं पालक पनीर की सबची मैं जबलपुर में आप लोगों को एक इंटरवू भी दिखाया था उनका कि वो मिलेट का ही पूरा बिजनेस करती है और उनकी शॉप जबलपुर में तो वहां से मैं लेकर आई थी पोहा है यह पोह है लिटिल मिलेट का पोह है मतलब खुटकी का तो इसको मैं आज बडना कर देखूंगर यह कैसा बनता है मैं भी फस्टाइब बना रही हूं चलिए इसको बनाएंगे आज हो रहा है क्याम खेश्टे घर में पता है न, कोहाटर में बहुत काम है, मुझे तो लग रहा है, जब तक मैं यहाँ से जाओं कि नहीं, काम ही काम रहेगा, पहले मेरे वीडियो में देखा था, हाँ, खुलना भी, इसको ऐसे करना कैसे, उपर, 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 यहीं कहीं से फसा है, शायद, अब जवारू काम है हाँ, देखो, यह रखा एक वो, लोहा रखा है, वो पढ़ा है, उधर पढ़ा है, यह सब पढ़े तो यह पढ़े और लोहे, अब ठीक हो गया, आरे होगा अब रहने दो यह सब, यह हमसरी होएगा, भाईया भी कह रहे हैं, यह पहले ऐसे रहता है, पाई तो अच्छा इसमें लकडी में बहुत डेंजरस है, कभी भी गिर सकता है, क्योंकि इसकी लकडी भी खराब हो चुकी है, तो इस एसी का स्टैंड बनवा रहे हैं, और मैं ऐसी हूँ कि मुझे हर चीज ना परफेक्ट चाहिए, तो मुझे जिस दिन से मैं यहां आई हूँ और यह मैंने देखा हूँ है, मैं पीछे पड़ी हूँ, मुझे स्टैंड बनवाना है इसका, तो अभी बाहर काम चल रहा है, चलिए मैं दिखाती हूँ, यह लिटिल मिलिट या कुटकी का पोह है, मैं सिर्फ अकेले अपने लिए बना रही हूँ, मैं फर्स टाइम बना रही हूँ इसक इसे नार्मर पोहा बाश करते हैं, वैसे ही अम इसको बाश कर लेंगे, या मैंने एक छन्मी रख लिए, इसाम डाल देंगे, हूम इससे लिटार देंगे, इससे पानी निकल जाए, इसको अब हम साइट में रख देते हैं, और कुछ शचीयाँ कट कर लेंगे, हम यहाँ ल कट कर लूँरों चीनलाइक से लंगे लंबे बरिकाती जहाएँ मैं प्यास त्वयाज रेए of मैंने यहां गैस के उपर कड़ाई जड़ा दी है, अब इसको गरम होने लेते हैं, तेल गरम हो चुका है, अब मैं इसमें डालूँगी मीठी नी, तिल और राई अब इसमें सब्जी डाल देंगे, जिसे सब्जी अच्छे से जम्पी डरिज़्ा खेंगे, तिल भाग करें, पड़ने देके, जियां भूगी है, अब इसमें डाल देगे, पड़ा सा मिलेट का पोहाद होया था उसको डाल लेते ही जितनी भी डिसेस रहती है मैं उसमें बहुत सब्जियां डाल ती हूं मिलेट का पोहा बहुत संदर लग रहा है अब गैस को बंद कर देते हूं यह लिटिल मिलेट का पोहा बनकर रडी हो गया मैं मेरे पास है कुछ ऐसे बतर नहीं है जिसमें सर्व करूं दिखाऊं आप लोग को सुंदर सुंदर प्लेट से क्रॉकरी की क्योंकि इस समय मैं रह रहे हूं सागर में तो भी मेरे पास यहां कुछ नहीं है जबनकर में मेरा स्टॉक पूरा वही है क्रॉकरी का कि अब इसको टेइस्ट करके बताती हूं की सबना है तो मेरे हंस्ट हैो समय चीज़ था कर दो है कि अई है बहुत अच्छा लग रहा है और हां इसमें आप मतर बगारा भी डाल सकते जो भी सब्जी आप इसमें अड़ करना चाहें और भी कर सकते हैं नाइस काम भी हो गया तीछे पढ़ रहा तो हो ही जाता है मैं बहुत देल से पीछे पढ़ी थी बिलकुल अच्छा नहीं लग रहा था यह लकड़ी लगी यह देखिए यह ऐसा स्टांड बन गया है अब अच्छा लग रहा है और मैं आपको अंदर भी दिखाती है जो बोल यह वाला एरिया था वह यहां से ओपन हो गया है यह थंडा अच्छे से होगा ऐसा बोल रहा है था एसी वाला अब देखते हैं यह प्लाई लगी हुई थी आपने पिछले वीडियो में देखा था तो यह प्लाई भी कटवा दी है तो अब शायद और अच्छा थंडा होग है ऐसी ऐसा ऐसी वाला बोल रहा था कुरा इसको ओपर रखेंगे इस एरिया को तो ज्यादा थंडा होता है ऐसी तो बड़ी है चलो आज काम हो गया अब मैं आप से मिलती हो नेक्स्ट व्लॉग में कोई घर पर आ जाता ना काम करने वाले तो अपने दूसरे काम नहीं हो प तो चलिए मैं मिलती हूँ आप से नेक्स्ट व्लॉग में ओके बाई